एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे प्यारे दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। अगर आप मैथ पढ़ रहे हैं वो भी कंपटीशन लेवल की, तो आप आर एस अग्रवाल की बुक जरूर पढ़ते होंगे। तो अगर आर एस अग्रवाल के बुक की बात करें तो उसमें जो percentage का पहला प्रश्न है वो आपके सामने यहाँ पे रखा गया है, ठीक है। इसको आज हम लोग सॉल्व करेंगे, देखेंगे कैसे सॉल्व होता है। तो बड़ा ही आसान प्रश्न है, बस आपको क्या करना है, शुरू से अंत तक देखना है। बात करिए, पूछ रहे हैं कितने का 52% बराबर होगा एट्टी वन एट्टी टू के। तो कोई बात नहीं, आपको यहाँ पे जब कोई भी चीज़, कोई भी अंक, कोई भी संख्या ना दी हो तो आपको क्या मान लेना रहता है कि x मान लेते हैं यहाँ पे, एक मिनट, यहाँ पे मान लेते हैं कि x का, पिछले वीडियो में आपको बताया है कि का का मतलब होता है मल्टीप्लाई, 52% इक्वल टू हो जाएगा किसके, 182 के, ठीक है। क्या हो जाएगा 182 के। तो अभी देख लेते हैं यहाँ पे क्या बोल रहा है कि x का 52% हो जाएगा 182 के। अभी यहाँ पे क्या करते हैं, परसेंट को हम लोग हटा लेते हैं। तो परसेंट को हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो x into fifty two upon hundred. अभी आपको पिछले वीडियो में मैंने बताया है कि 100 से डिवाइड करते हैं परसेंट को हटाने के लिए। तो आप अगर पिछला वीडियो नहीं देखें तो पिछला वीडियो जाके देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपकी लिंक दी हुई है। फिर क्या हो जाएगा 182 के, ठीक है। अब इसको क्या करते हैं, काट देते हैं, काटिए, ये हो जाएगा टू टू ज़ा फोर और क्या हो जाएगा टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ये हो जाएगा फिफ्टी। फिर इसको काट लेते हैं, ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव और ये हो जाएगा आपका थर्टीन, ठीक है। अब ट्वेंटी फाइव तो कटेगा नहीं, तो फिर क्या करते हैं, थर्टीन से सीधा इसको और इसको काट देते हैं, ये हो जाएगा थर्टीन उनजा थर्टीन और उसके बाद क्या फाइव बचा और फिफ्टी टू हो जाएगा, तो ये हो जाएगा थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू, मतलब आपका निकल के आया, इधर देखो आ, कलर चेंज कर लेते हैं, ये वाला देख रहे हैं हम, यहाँ पे आपका बच रहा है x इक्वल टू क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव इंटू क्या हो जाएगा फोर्टीन, ठीक है, ट्वेंटी फाइव इंटू फोर्टीन। अब इसका इसका अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका जो हो जाएगा वो हो जाएगा फोर्टीन फाइव जा सेवेंटी, ठीक है, सेवेंटी हो जाएगा। अभी क्या बचा सेवन, और फोर्टीन, फोर्टीन टू जा क्या हो जाएगा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट में अगर सेवन को ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा थर्टी फाइव, यानी तीन सौ पचास, थ्री फाइव जीरो आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। एक एक क्वेश्चन आपके सामने ऐसे ही मैं लेकर आता रहूँगा, ठीक है। चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।